अगर आपने एक से ज़्यादा बैंक में सेविंग अकाउंट खुलवा रखा है और अगर आप उसे ऑपरेट नहीं करते हैं तो आप उसे ईज़िली बंद करवा सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम यही देखेंगे कि सेविंग अकाउंट बंद करवाने का क्या प्रोसेस होता है। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और हमारे चैनल Banking Beats को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले फ्रेंड आपको क्या करना है कि आपका जिस बैंक में भी अकाउंट है उस बैंक में आपको जाना है और अकाउंट क्लोजर फॉर्म वहाँ पे आपको देंगे, वो अकाउंट क्लोजर फॉर्म आपको भर लेना है, ठीक है। मान लीजिए अगर जिस बैंक में आपका अकाउंट है वहाँ पे अगर अकाउंट क्लोजर फॉर्म आपको नहीं मिलता है तो आप एक Application लिखने बोलेंगे अकाउंट बंद करने के लिए, तो आप Application भी लिख सकते हैं। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक Application का फॉर्मेट दे दूँगा, आप चाहें तो उसे भी कॉपी करके लिख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला चीज़ तो ये हो गया कि आपको अकाउंट क्लोजर फॉर्म या एक Application देना है। दूसरा चीज़ कि आपको स्वयं ही जाना पड़ेगा, ठीक है। जिसका भी अकाउंट है उसे स्वयं जाना पड़ेगा, कोई और जाकर अपना मतलब आपका अकाउंट बंद नहीं करवा सकता है, तो आपको खुद ही जाना है। अच्छा, आपके मन में ये सवाल भी आ सकता है कि हम किस ब्रांच में जाएं, तो ये ज़रूरी है कि आपका जी जो आपका होम ब्रांच है आप वहीं पे अपना अकाउंट क्लोजर करवा सकते हैं, आप दूसरे ब्रांच में जाकर अपना अकाउंट नहीं क्लोजर करवा सकते हैं, ठीक है। तो ये भी आपको ये, मतलब ध्यान में रखना है कि आपका जिस ब्रांच में भी आपने अकाउंट खुलवा रखा है आपको उसी ब्रांच में जाके अपना अकाउंट बंद करवाना है, ठीक है। तो ये हो गया। दूसरा चीज़, आपको अकाउंट क्लोजर फॉर्म के लिए ये ज़रूरी है कि आप अपना आईडी कार्ड अपने साथ ले जाएं, अपना केवाईसी लाइक अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड, जो भी आपने अकाउंट खुलवाने के लिए दिया है वो भी आप साथ में ज़रूर ले जाएं, तो ये भी आपको लेके जाना है। इसके साथ बैंकिंग से रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट है आपका, लाइक पासबुक आपको मिला होगा तो आपको पासबुक भी लेकर जाना है, वहाँ पे आपको जमा करना पड़ेगा। अगर चेकबुक का कोई लीव बचा हुआ है तो चेकबुक भी आपको लेके जाना है, वो भी आपको वहाँ सरेंडर करना पड़ेगा। डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड अगर आपको इशू किया गया है तो वो भी आपको लेके जाना है, क्योंकि वो भी आपका पहले बंद किया जाएगा, उसके बाद ही आपका अकाउंट बंद होता है। तो ये सब चीज़ आपको लेके जाना है, ठीक है। उसके बाद कुछ चार्जेज भी आपका लग सकता है, लाइक अगर आपने अकाउंट खुलवाने से चौदह दिन के अंदर अगर आप बंद करवा रहे हैं तब तो आपका कोई भी चार्ज नहीं लगता है। अगर आप चौदह दिन अकाउंट खुलवाने के चौदह दिन से एक साल के अंदर अपना अकाउंट अगर बंद करवा रहे हैं तो इसमें एक सर्विस चार्ज आपका लग सकता है। ये सर्विस चार्ज लग सौ रुपये से लेके पाँच सौ रुपये तक का हो सकता है, प्लस जीएसटी। अलग अलग बैंक में ये अलग अलग है। एसबीआई में ये अभी पाँच सौ रुपये है। अगर आप चौदह दिन से एक साल के अंदर अगर अपना अकाउंट सेविंग अकाउंट बंद करवा रहे हैं तो ये चार्जेस पाँच सौ रुपये प्लस जीएसटी है। एक साल से अगर आपका ज़्यादा दिन हो गया और आप बंद करवा रहे हैं तो चार्जेस लग भी सकता है, नहीं भी लग सकता है। अलग अलग बैंक में अलग अलग टाइम पे कुछ डिफरेंट हो सकता है। तो जब आप अकाउंट बंद करवाएंगे तो आप वो आपको वहाँ पे बता देंगे, लेकिन कुछ चार्जेस आपको देना पड़ सकता है अकाउंट बंद करवाने के लिए, तो ये भी आप अपना ध्यान में रखें।
हाँ, एक चीज़ और मैं आपको बताता चलूँ, जो आपका बैलेंस अकाउंट में रहेगा वो आपको पूरा पैसा आपको मिल जाता है, ठीक है। आप जब अकाउंट बंद करवा रहे हैं तो आपके अकाउंट में जो भी बैलेंस होगा वो पैसा आपको दे दिया जाएगा। अगर ये पैसा आपका अकाउंट में पच्चीस हज़ार से कम है तब तो आपको कैश भी मिल सकता है, लेकिन पच्चीस हज़ार से ज़्यादा है तो आपको बैंक वाले कैश नहीं देंगे। वो हो सकता है आपका अगर कोई दूसरा अकाउंट है तो आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देंगे। अगर जैसा आप Application में लिखेंगे उस तरह से होगा, आपका अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा या डीडी या चेक भी है वो आपको अकाउंट क्लोज करके वो आपको इशू कर देंगे, ठीक है। तो आप जिस फॉर्म में भी अपना पैसा लेना चाहें आप ले सकते हैं। तो इस तरह से आप अपना ईजिली अपना अकाउंट बंद करवा सकते हैं। एक बार मैं फिर से बता देता, देता हूँ कि आपको क्या-क्या चाहिए। आपको एक अकाउंट क्लोजर फॉर्म या Application लिख के ले जाना है, आपको स्वयं ही जाना है और अपना होम ब्रांच में ही अकाउंट बंद करवाने के लिए जाना है। साथ में आपका आईडी कार्ड मतलब KYC, chequebook, debit card, passbook सब लेके जाना है। कुछ चार्जेज अगर आपको लगने वाला है हो सकता है तो आपको जो पैसा लेके जाना है, और अगर आपके अकाउंट में बैलेंस है तो आपको देख लेना है कि आपको कैश मिलेगा, और अगर आपको ट्रांसफ़र करवाना है तो उसको दूसरे अकाउंट का डिटेल आपको लेके जाना है, ठीक है। तो इस तरह से आप इजीली ये सब जमा करेंगे तो आपका अकाउंट एक दो दिन में बंद कर दिया जाएगा और आपको पूरा पैसा मिल जाएगा। अभी लास्ट में मैंने जैसे आपको बताया था कि आपको अगर Application लिखना है अकाउंट बंद करवाने के लिए तो उसका फॉर्मेट मैं आपको दे दे रहा हूँ, आप इसे देख सकते हैं।